Hello friends, question number two देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में ये है कि इन फिगर 6.29 ये फिगर दिया हुआ है, A B parallel to C D, A B और सी डी आपस में पैरेलल है and C D parallel to E F और ये आपस में पैरेलल है, and Y is to Z, Y और जेड की जो रेशियो है वो दी हुई है थ्री इज टू सेवन। तो find the value of X, X की वैल्यू निकालनी है, बहुत ही आसान है। देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले ये समझिए कि कोई भी अगर दो लाइन, अगर ये इसके पैरेलल है और ये इसके पैरेलल है तो इसका मतलब ये है कि तीनों आपस में पैरेलल होंगी, ठीक है। तो because A B parallel to C D and C D parallel to E F, तो therefore A B parallel to C D parallel to E F हो जाए, ठीक है। अब देखिए, अब बीच वाली लाइन को फिलहाल भूल जाते हैं। अब हम देखते हैं इसको और इसको, ए बी को और ई एफ को, ठीक है। ये ए बी है और ये ई एफ है, ये है एक्स और ये है जेड। तो देखिए फिर ये क्या बन रहा है, ये दोनों लाइन पैरेलल है क्योंकि तीनों लाइन पैरेलल है तो ये भी दोनों पैरेलल होंगी, ये और ये भी पैरेलल होंगी, ठीक है। तो पैरेलल लाइन के बीच में ये क्या बना रही है, जेड, राइट ना। तो ये एंगल इक्वल होते हैं, इसको क्या कहते हैं, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ठीक है। Because A B parallel to E F, तो therefore x equals to Z, x equals to Z हो गया, राइट। अब देखिए रेशियो है, रेशियो वाले क्वेश्चन में हम कैसे करते हैं कि लेट रेशियो बी एम, ठीक है। तो देयरफॉर y की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री एम, और z की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सेवन एम, ठीक है। यहाँ पे नॉर्मली रेशियो को हम x कहते हैं, लेकिन यहाँ पे ऑलरेडी x यूज किया हुआ है तो इसलिए हमने m लिया, नहीं तो मिक्सअप हो जाएंगे, ठीक है। तो y और z की एक और चीज देखिए, कभी भी अगर दो लाइन पैरेलल होते हैं, अगर ये लाइन और ये लाइन अगर पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल लाइन है, तो ये एंगल और इस एंगल का सम 180 डिग्री होता है, दोनों सप्लीमेंट्री होते हैं, मतलब दोनों एंगल का सम 180, इसको कहते हैं को इंटीरियर एंगल्स, राइट। या इस केस में देखिए यहाँ पे तो x है, ये पैरेलल लाइंस है, ये भी पैरेलल लाइंस है, राइट। तो ये x है और ये y है, ये दोनों एंगल का सम 180 डिग्री होता है, राइट। तो इसको कहते हैं sum of co interior angles, right. फिर से हम लिखेंगे कि because A B parallel to C D given है, तो therefore x plus y equals to 180 degree, right. Sum of co interior angle, sum of co interior angles, interior angles, right. अब देखिए क्या है, x की वैल्यू, x किसके इक्वल है, z के, तो x के जगह पे हम क्या रिप्लेस कर सकते हैं, z, तो z प्लस y, y है इक्वल्स टू 180 डिग्री, और z की वैल्यू हमने क्या निकाल लिया है, सेवन एम, तो z के जगह पे हम सेवन एम और y की वैल्यू क्या है, three m equals to 180 degree. Seven m plus three m ten m equals to 180 degree. तो देयरफॉर m की वैल्यू कितनी हो जाएगी, m equals to 180 degree by ten equals to 18 degree. M की वैल्यू 18 डिग्री निकल आई। दैट मीन्स y और z की वैल्यू निकल आएगी, तो देयरफॉर y कितना होगा, 3 इंटू एम, तो 3 into eighteen equals to 54 degree, right. और z की वैल्यू कितनी निकल आएगी, सेवन एम, सेवन एटीन, ठीक है, 126 डिग्री। और देखिए अपने पहले अपने प्रूव कर दिया x इक्वल्स टू z, तो z की वैल्यू कितनी निकल आई है, 126, तो देयरफॉर x की वैल्यू भी कितनी हो जाएगी, therefore x equals to 126 degree. ये हमारा आंसर निकला है, ठीक है।